नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वागत है हमारी एक नई अपडेट लाए हैं दोस्तों वीडियो में आग बढ़ने से पहले हम आप से कुछ रुकेस्ट करते हैं कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वैल आइकन को प्रेस करें जिससे कि जो भी नई अपडेट लाती है वह सबसे पहले हमाँ आप के लिए लाएंगे दोस्तों वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक भी कर लें तो आज का बड़ा अपडेट है दोस्तों कि जी राजिस्तान न्यूज का ट्यूट है वह हम आपको पढ़कर बताने जा रहे हैं 30 पदों के लिए आयजित ह आरक्षन इसमें दे दिये गया है अरताथ जो अप्यों भरती है तीस बदों के लिए उसमें EWS और MBC के लिए 5% आरक्षन MBC के लिए दे दी गया है और EWS के लिए जो दे दी गया है सवर्णों के लिए 10% आरक्षन दे दी गया है दोस्तों तो यह एक वड़ा अपडेट है तो सभी विद्यारती जो MBC के हैं और EWS के हैं वो अपने आने वाले बरतियों में सर्टिपिकेट बने वाले दोस्तों तो दूसरा ट्वीट हम पढ़कर बताते हैं जी राजस्तान न्यूज का अजमेर राजस्तान लोग से वायोक से युवा वे रजजगारों के लिए मिल रही है बड़ी ख़बर आयोक को सरकार से मिली भरती बिग्ग्यापन जारी करने की अनमती नए आरक्षन वर्गी करन के बाद अब जारी होंगे भरती परिक्षाओं के बिग्यापन, पहला बिग्यापन जारी होगा, एपी आरो भरती परिक्षा का, तो ये पहला ट्विट है, उसके बाद ये ट्विट आया था, तेईस पदों के लिए आयुजित होगी, एपी आरो बड़ी खबर करनल क्रोड सिंग वेंसला ने मुक्ष मंत्री को लेखी चिट्टी प्रक्रियादीन बेकलोग की भरतियों को लेकर की मांग 25,000 पदों पर जल्द से जल्द हो भरतियां तो यह गूजर आरक्षन आंडोलन की जो खबर थी यह जी राज्तान न्यूज का जो भी जो इस आरक्षन से संब्दित खबर आती है और जो बर्गी करन किया जाता है एकजाम से संब्दित और आरक्षन से संब्दित वह सबसे पहले हम आप के लिए वीडियो में लाएंगे दोस्तों और चैनल को ज्यादा शेजादा सेयर करें जिससे की सभी बरतिवागि को पता चल जाए जिनको पता नहीं है और वीडियो को लाइक भी रूर करें धन्यवाद दोस्तों